देखिए, जब से सरकार बनी है, तब से मैं एकी बात को बोलता रहा हूँ कि जब हमारी कॉंगर सरकार पहले थी, पांच साल काम सरकार ने काम किया, लेकिन परणाम जब आए तो हम सरफ 21 बदायक रहे गए थे, अगर एक दो बदायक कम होते तो हम नेतर पतिपक्ष का मिलती हैं, और लगबख पचास ही राइस्तान में ऐसी हैं, जो SCST के लिए अरक्षित हैं, उस सरकार में हमारी जब चुनाव हुए थे, तो हमारे सरफ दो विदायक SCST के आए थे, पचास में से, और पूरी कैबिनेट में से सरफ दो मंदी जीत किया थे, तो उसके बाद हम स सबाचनाब हो, ब्लोक सबा का बाइलेक्शन हो, हर जगे बादचपा को हराया, और वसुनजाजी की सरकार ने जो, जो कुछ करना था हमारे साथ किया, और उनकी लाखी में हमने खाई, हमने संगर्जपी किया है, और खूब रगड़ाई करने के बाद, खूब रगड़ाई जी से, राहूल गांदी जी से, प्रेंका जी से, नेताओं से, जो हमारे AICS की लीडरिशिप है, उन सबसे हम लगातार बात कर रहे हैं, और जैसे मैंने पहले भी कई भार कहा, कि सुजाव मेंने दी हैं, उस पर पार्टी ने काम करना भी शुरू किया है, और उसके अच्छ हुई है, हम 2013 में जो हम सरकार से बाहर हुए थे, तो किस हालाक में हम लोग थे, किस हमारी पार्टी कहां थी, उस समय जिन लोगों ने पार्टी के लिए सब कुछ किया, उसकों कैसे बला सकते हैं, और मुझे लगता है कि 23 का जो चुनाव होगा, उसमें राजिस्थान के अं झाल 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 झाल